Hello friends, welcome back to my channel Techify Tech. अगर आप एक iPhone यूज़र हो, आपको जो आपका डेटा है वो आपके किसी Android फ़ोन में शेयर करना है या फिर Android से डेटा आपको अपने iPhone में शेयर करना है, कोई भी आप शेयर कर सकते हो, जैसे कि वीडियोज़ हो गया, फ़ोटोज़ हो गया। अगर आपको कॉन्टैक्ट फाइल भी शेयर करनी है, कुछ फाइल्स आपको शेयर करनी होगी, तो आपको मैं एक आज ऐप बताऊंगा जिसके ज़रिए से आप जो आपके जो photos,videos, जो फाइल्स रहेंगे वो आप बहुत ही ईजिली शेयर कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो आपका iPhone है उसमें एक आपको एक ऐप डाउनलोड करना है। तो अभी मैं बताता हूँ। तो आपको जाना है ऐप स्टोर में। ऐप स्टोर में जाने के बाद जो आपको यहाँ पे सर्च करना है सेंड एनीवेयर। तो आपको जो सेकंड वाला ऐप दिख रहा है, जो सेंड एनीवेयर का ये लोगो है उसका, तो ये ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं अभी इसको ओपन करता हूँ। तो सबसे पहले ऐसे परमिशन के लिए पूछेगा, तो आपको पहले इसको जो एक्सेस है वो प्रोवाइड कर देना है। तो अभी मैं कर देता हूँ allow access to all photos. तो जो भी आपके जो फ़ोन में फ़ोटोज़ होंगे वो आपको वो फेच करेगा और जो ऐप में वो सारे देखने मिलेंगे। तो अभी मैं इसको करता हूँ don't allow, मुझे नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, तो फिर मैं इसको don't allow कर देता हूँ। और जो नोटिफिकेशन है उसको ओके कर दिया मैंने। तो देख सकते हो मेरे जो भी फ़ोटोज़ है, जो भी मेरे वीडियोज़ है, कॉन्टैक्ट्स, जो फाइल्स रहेंगे, ये कॉन्टैक्ट एक्सेस लेने पूछेगा तो इसको भी ओके कर दो। तो आप और यहाँ पे देख सकते हो जो फाइल्स है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, मेरे फ़ोन में जितने भी फाइल है iPhone में। तो सेम प्रोसेस अभी क्या आपको करना है, आपका जो Android फ़ोन है उसमें भी आपको जाना है आपके ऐप स्टोर में। तो अभी मैं बताता हूँ आपको, ऐप स्टोर में जाने के बाद जो अभी आप ये ऐप देख रहे हो उसको डाउनलोड करना है सेंड एनीवेयर। तो ये सेम ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। अभी मैं भी इसको ओपन करता हूँ। ये देखो मैंने अभी इसको ओपन किया। अभी ये ओपन होने के बाद आपको सेम जो एक्सेस के लिए पूछेगा, जो आपके फ़ोटोज़ है वो है, इसमें पहले आपको जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट कर देना है, जैसे देख सकते हो। फिर इसके बाद मैं करता हूँ कन्फर्म, उसके बाद कंटिन्यू कर दो। कंटिन्यू करने के बाद ये मीडिया कंटेंट के लिए पूछेगा, क्योंकि इसको आपको एक्सेस देने पड़ेगा, जो भी आपके photos,videos रहेंगे तो ये ऐप में आ जाएंगे। इसके बाद कर दो अलाउ। तो देख सकते हो अभी जो भी मेरे फ़ोटोज़ रहेंगे, ये जो Android मेरा फ़ोन है उसमें आपको सारे जो फ़ोटोज़ है वो देखने मिलेंगे। फ़ोटोज़ है, जो वीडियोज़ रहेंगे, जो ऑडियो फाइल्स है, जो ऐप्स आप नहीं शेयर कर सकते, क्योंकि ऐप्स iOS के अलग होते हैं, Android के अलग होते हैं, तो ऐप्स आपको यहाँ पे शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा और वो आप शेयर भी नहीं कर सकते हो। इसमें कॉन्टैक्ट शेयर करते हो तो सारे ये डिटेल जो फाइल रहेंगे वो सारा आप शेयर कर सकते हो। तो अभी मैं आपको कुछ डेटा शेयर करके बताता हूँ। अभी मैं छोटे फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ। अभी मैं आपको बताता हूँ कि iOS से आप इसमें कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। अभी मैं बताता हूँ आपको, कोई भी अभी फ़ोटो सेलेक्ट करना है तो मैंने अभी ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, तो देख सकते हो मैंने अभी एक फ़ोटो सेलेक्ट किया, उसका आपको यहाँ पे वो साइज़ भी बताएगा। तो देख सकते हो अभी यहाँ पे आपको क्लिक करना है सेंड पे। जैसे आप सेंड पे क्लिक करोगे तो देख सकते हो वो अगली पेज पे जाएगा। अभी यहाँ पे आपको ज़रूरत है इंटरनेट कनेक्शन या फिर वाईफाई को आपका फ़ोन कनेक्ट होना चाहिए। तो एक आपको ध्यान में रखना है कि आपका जो फ़ोन है उसमें कनेक्ट होना चाहिए। अभी ये गॉट it कर दो, ये कुछ अभी ऑप्शन देगा नया ऐप है तो।
इसको गॉट इट, ठीक है, ये हो गया। अभी आपको क्या करना है, जो आपकी अभी ये सेंडर फ़ोन है, ये रिसीवर है, अभी यहाँ से हम फ़ोटो सेंड कर रहे हैं, तो अभी यहाँ पर जो Android फ़ोन है उसमें आना है रिसीव में। जैसे आप रिसीव में आओगे तो आपके आपको ये की के लिए पूछेगा। अभी की जो आपको iOS में दिख रही है, जो iPhone है उसमें दिख रही है, वो आपको यहाँ पे एंटर करनी है, या आप एंटर भी कर सकते हो, या जो क्यू आर कोड का ऑप्शन है वो भी आप स्कैन कर सकते हो। तो अभी मैं आपको की जो है वो एंटर करके बताता हूँ। तो अभी की है three four eight seven zero five, receive कर दो, दैट्स इट. आपका जो फ़ोटो है वो रिसीव होना चालू हो जाएगा। देख सकते हो अभी मैं जाता हूँ हिस्ट्री में, तो जो मेरा फ़ोटो है वो ऑलरेडी आ चुका है। तो कोई भी विद इन अ सेकंड ये फ़ोटो वगैरह है वो शेयर कर सकते हो। अभी मैं आपको कुछ, अगर अभी मैं आपको Android से ट्रांसफ़र करके बताता हूँ, एक आधा वीडियो देखते हैं हम कुछ है क्या इसमें। तो देख सकते हो अभी इसमें एक छोटा वीडियो है क्या देखते हैं, कोई एक वीडियो है व्हाट्सएप का, तो अभी मैं शेयर करता हूँ। तो देख सकते हो जो मैंने सिलेक्ट किया ये सेंड कर दिया। अभी ये सेंडर डिवाइस है मेरा, तो ये गॉट इट कर देता हूँ। अभी यहाँ पे जो आपका iPhone है उसमें जाना है आपको रिसीव में। तो अभी रिसीव में जाने के बाद आपको सेम अभी की के लिए पूछेगा। अभी मैं क्या करता हूँ, आपको यहाँ से क्यू आर कोड स्कैन करके बताता हूँ। उसके बाद आपको जो परमिशन है कैमरा की वो अलाउ कर दो। अलाउ करने के बाद अभी देख सकते हो ये जो मेरा फ़ोन है मैं इसे स्कैन कर देता हूँ। तो देख सकते हो जो अभी ये स्कैन हो चुका है। अभी स्कैन होने के बाद देख सकते हो वो जो वीडियो था यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र हो चुका है। तो बस आपको सिंपल स्टेप फॉलो करने हैं। अगर ये यहाँ से आप सेंड कर रहे हो, iPhone अगर सेंडर डिवाइस है तो आपको यहाँ पे जाना है रिसीव में, और जो भी हिस्ट्री रहेगी आपको यहाँ पे देखने मिलेगी। जो भी आपने कुछ डेटा शेयर किया वो सारा आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। आप photos,videos जो फाइल्स है वो शेयर कर सकते हो। बस ये ऐप्स के लिए काम नहीं करेगा, क्योंकि जो iOS के ऐप डिफरेंट होते हैं, Android के ऐप डिफरेंट होते हैं, और आपको चाहिए इंटरनेट कनेक्शन या कोई वाईफाई कनेक्शन। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks for watching.